Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में एक बार फिर से एक बड़ी अपडेट आप सभी लोगों को देनी है। तो दोस्तों, आप सभी को पता था, हमने आपको बताया था दो केस की सुनवाई सात जुलाई को होने वाली थी, जिसमें एक आपका जो केस था मॉडिफिकेशन वाला, उसको हटवा दिया गया था और उसकी सुनवाई अब चौदह जुलाई को ही होगी सभी बचे हुए केस के साथ में। लेकिन आंसर की का मुद्दा ऋषभ मिश्रा की जो याचिका थी उस पर सुना जाना था। आंसर की मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट से अपडेट आई है दोस्तों, बहुत ही बड़ी अपडेट है। यू यू ललित सर ने और उसके अलावा जो अन्य जजेस थे उन्होंने मिलकर फैसला दिया है कि ये उत्तर कुंजी का मामला सुप्रीम कोर्ट में नहीं सुना जाएगा। उन्होंने सीधे जो पार्टी थी उसके वकीलों की बात सुन करके केस को खारिज कर दिया और उनका सीधा कहना है कि डबल बेंच में, डबल बेंच की जो लखनऊ खंडपीठ है, इलाहाबाद बेंच की लखनऊ खंडपीठ में इस केस के लिए दो माह का टाइम दिया गया। दो माह में इसे वहाँ से सही करा दिया जाए, वहाँ से दो माह में फैसला लेकर आया जाए। यानी कि सीधे सीधे आपको बता सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से केस की को एक बार फिर से खारिज कर दिया गया है। डबल बेंच से पहले ही मुद्दा ये पूरा खारिज हो चुका और डबल बेंच ने भी इसको लेकर कोई फैसला नहीं सुनाया था। तो अब उम्मीद कर सकते हैं दोस्तों जो आपका आंसर की उत्तर कुंजी का मुद्दा था वो यहाँ से निपट जाएगा। अब आगे उत्तर कुंजी का मामला बीच में सुप्रीम कोर्ट में नहीं आने वाला है, यानी कि एक पड़ाव यहाँ से और पार हुआ। सरकार की तरफ से तुषार मेहता जी जो कि सरकारी वकील हैं, बड़े वकील हैं, उनको बुलाया गया था और उन्होंने भी अपनी बात रखने की कोशिश की, लेकिन कोर्ट का रुख देखते हुए पहले ही उन्होंने केस खारिज कर दिया। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, मॉडिफिकेशन के अलावा अन्य जो भी बड़ी सुनवाई होने वाली वो सभी चौदह जुलाई को लगी हुई हैं और चौदह जुलाई का समय जितने नज़दीक आ रहा है आप लोग भी उतने ही ज़्यादा बेचैन हो रहे होंगे। इसके पहले आपको बता दें कि एक नौ जुलाई को सत्येंद्र यादव की याचिका पर एक नया केस लगा हुआ है। केस के बारे में अभी तक पूरी अपडेट नहीं मिली है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की यू यू ललित जी की बेंच में ही ये केस भी लगा है नौ जुलाई को, जो कि हाल ही में लिस्टेड हुआ है। इसको लेकर भी जैसे ही कोई अपडेट मिलती है आप लोगों को उसके बारे में इन्फॉर्म कर देंगे। अभी मेन मुद्दा है हम लोगों का चौदह जुलाई का, उसको देखना होगा, उसको लेकर क्या फैसला आता है, क्या परिणाम दिया जाता है, क्योंकि सबसे मेन मुद्दा वही है। उसमें बताया जा रहा कि बीएड की तरफ से हरीश साल्वे जी को वकील रखा गया है, जो कि एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी न्यूज़ है। अभी हालांकि पूरी तरह से पुष्टि नहीं हुई है, जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी तुरंत आप लोगों को बता दिया जाएगा। इसके अलावा बीटीसी के जो दो टीम है उनकी तरफ से भी वकील किए जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं वो सभी लोग अच्छे से अपनी तरफ से केस लड़ेंगे। सरकार की तरफ से भी सॉलिसिटर जनरल को बुलाए जाने की बात कही जा चुकी है। अब देखना होगा चौदह जुलाई को क्या मामला होता है। तब तक के लिए यही कुछ अपडेट थी। देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम से जुड़ जाइए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।